अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे MGT 111 के लेसन नंबर 8 को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। History of public administration. Viewers, ये पिछले लेसन में भी हमने हिस्ट्री पढ़ी थी, ये इसी का सेकंड पार्ट है। अच्छा, public administration during British period, इसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, एज सच कोई इंपॉर्टेंट कंसेप्चुअल तो कोई नहीं है, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं एमसीक्यूज़ के हवाले से, डेट्स वगैरह हैं ज़्यादा इसके अंदर, कंपनीज़ वगैरह के नाम हैं, तो उनको मैंने हाईलाइट कर दिया है। फिर भी ओवरऑल जो इसके अंदर कहा गया है पूरे लेक्चर के अंदर उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये कह रहा है कि 1642 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली जो है फैक्ट्री बालासोर में कायम की, 1645 में दूसरी और 1647 में तीसरी कंपनी ओपन की। 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ जिसके तहत ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कंपनी को ये इजाज़त दी कि वो तमाम काम शुरू कर दे जो कि एक हुकूमत चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं। 1858 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डायरेक्ट रूल कायम किया अपना सब कॉन्टिनेंट पे। आगे public management system during British power. Government of India Act 1858 was passed by British Parliament. इसके बाद एक कौंसिल बनाई गई जो कि 15 मेंबरान पर शामिल थी। इसके अहम पहलू देख लेते हैं इंडिया एक्ट के। ये एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट थी। कंपनी को जो इख्तियारात दिए गए थे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे और तमाम इख्तियारात गवर्नर जनरल के पास थे। बरतानिया से ईस्ट इंडिया कंपनी में लोग आते और इस कंपनी में कारोबार करते और इस सर्विसेज का नाम था मार्केंटाइल सर्विस 1601। मार्केंटाइल इसलिए इसे कहा जाता है, ये मार्चेंट से निकला था क्योंकि जो लोग वहाँ पर काम करते आकर वो बरतानिया से हिजरत करके आते थे। 1601 से 1858 तक कंपनी के ज़रिए गवर्नमेंट का कारोबार चलता रहा और 1858 से 1947 तक जो हुकूमत का डायरेक्ट कंट्रोल था उसे इंपीरियल सर्विसेज कहते हैं और इसे एम्प्लॉयज़ के लिहाज से दो में तकसीम किया गया, कन्वेनेटेड और अनकन्वेनेटेड। कन्वेनेटेड में हाई हायर एम्प्लॉयज़ थे जिन्होंने एग्रीमेंट को साइन किया था और अनकन्वेनेटेड में लोअर थे जिन्होंने कोई भी एग्रीमेंट साइन नहीं किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, ईस्ट इन्होंने एक ईस्ट इंडिया कॉलेज इस्टेब्लिश किया था लोगों की ट्रेनिंग के लिए 1806 में। एम्प्लॉयज़ की सैलरीज इतनी ज़्यादा मुकर्रर की गई, इस हिसाब से मुकर्रर की गई कि इन्हें कंपनी के अलावा कहीं और जाकर जॉब करनी ना पड़े।
पुलिस सिस्टम जो है 1861 में स्टार्ट किया इन्होंने, जो कि 2000 तक पाकिस्तान में भी चलता रहा। British gave system of law administration, emphasize on education. ये था ओवरऑल। आखिरी एक चीज़ रह गई है, उसको देखते हैं। Public administration of new country faces following problems. Pakistan जब आज़ाद हुआ था तो उसको कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था, इसके अंदर वो डिस्कस कर रहा है। पहली थी कि पाकिस्तान में प्रोफेशनल्स की कमी थी, मतलब ट्रेंड बंदे बहुत कम थे पाकिस्तान में। पाकिस्तान में बहुत से लोग हिजरत करके आए थे, अपने माल असबाब जो हैं वो इंडिया में ही छोड़कर आ गए थे। इनको मैनेज करना भी एक बहुत बड़ा टास्क था। तीसरी चीज़ थी कि पाकिस्तान में रिसोर्सेज की इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको कहते हैं उसकी बहुत कमी थी। रोड नहीं थे, डैम्स नहीं थे, पावर हाउसेज नहीं थे, स्कूल्स नहीं थे, हॉस्पिटल्स की कमी थी। इन सबको भी मैनेज करना था। आखिरी पॉइंट में कह रहा है constitution making. Major task was constitution making. Pakistan faced leadership crisis after the death of Quaid Azam. क्योंकि बहुत सी असामियों पर ना बड़ी बड़ी अथॉरिटीज़ पे जो लोग बैठे हुए थे वो नॉन मुस्लिम थे, तो उनको फेस करना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था। व्यूअर्स, ये था आपका आज का लेसन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। इसके अलावा अगर आप लोग समझते हैं कि आप किसी लेसन में, किसी सब्जेक्ट में, किसी टॉपिक में वीक हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके रिलेटेड भी इंशाअल्लाह ताला शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा। तो मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।